I still remember मेरा फर्स्ट relationship कैसा था। I was 14 और 15 और मैं अपने ट्यूशन में एक लड़की को बहुत ज़्यादा लाइक करता था। बट मेरे दिमाग में उसकी इमेज मैंने ऐसी बना रखी थी कि वो तो पता नहीं मेरे से कितनी ज़्यादा ऊपर है या फिर वो मेरी लीग के बाहर है। बट मेरी परसिस्टेंस की वजह से हम relationship में आए। लेकिन जस्ट because जो मेरी फैंटेसी थी उस लड़की को लेके, उसमें और उस एक्चुअल लड़की में इतना ज़्यादा डिफरेंस था, relationship बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा डल बन गया। और जब हमारा ब्रेकअप हुआ तब मेरे को ये रियलाइजेशन हुई कि ये लड़की ना तो अब मेरी लीग के बाहर है और ना ही ये पहले थी। और जिस चीज़ को मैं प्यार समझ रहा था वो एक्चुअल में बस मेरी अट्रैक्शन थी, वो भी उस लड़की के टुवर्ड्स नहीं। मैं बस अट्रैक्टेड था अपनी फैंटेसी से जो मेरे ही दिमाग में चल रही थी। और इस नज़र के साथ देखने पर आप समझ सकते हो कि ज़्यादातर रिलेशनशिप्स में प्यार एग्जिस्ट ही नहीं करता। जिस चीज़ को हम प्यार समझते हैं वो प्यार है ही नहीं। और तभी ज़्यादातर लोग असली प्यार करने में डरते हैं, because असली प्यार में तू और मैं का वजूद ही नहीं रहता। अगर आप मेरे से प्यार करते हो और मैं आपसे प्यार करता हूँ तो वहां पर प्यार कोई तीसरी चीज़ नहीं है कि आप अलग हो मैं अलग हूँ और प्यार हमें, प्यार वो चीज़ है जो हमें जोड़ रही है। नहीं, प्यार का मतलब यह है कि हम दोनों के बीच में कोई डिफरेंस ही नहीं है। और तभी एक relationship का मतलब यह होता है कि I can relate to you because I can see myself in you. But बहुत से लोग प्यार और रिलेशनशिप्स को गालियाँ इसलिए ही देते हैं because उन्हें पता ही नहीं है कि प्यार का मतलब क्या होता है। प्यार कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो हार्मोनल, साइकोलॉजिकल या फिर फैंटेसी बेस्ड हो। और तभी अगर आप ये बोलते हो कि प्यार कोई इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है या फिर हमें प्यार पर नहीं बस करियर पर ध्यान देना चाहिए, तो इस एपिसोड को पूरा सुनना ताकि आपको ये समझ आए कि आप किस चीज़ को मिस कर रहे हो और आप किस तरीके से प्यार को यूज़ कर सकते हो अपनी ग्रोथ को तेज़ी से बढ़ाने के लिए। नाउ सबसे पहले ये समझते हैं कि किस तरह से प्यार फंडामेंटल एक्शन होता है। दुनिया में जो भी इंसान जो कुछ भी काम कर रहा है वो प्यार के नाम पर कर रहा है। आप यहाँ पर डिसएग्री करके बोल सकते हो कि ये कैसे पॉसिबल हो सकता है, क्योंकि दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस इस तरह के काम कर रहे हैं जिनका प्यार से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। But this is true. Every act is an act of love. इसे एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। सोचो एक हस्बैंड है जो हर रोज घर पे आके अपनी वाइफ को मारता है, डोमेस्टिक अब्यूज करता है वो। But this is also an act of love. How? अगर आप इस तरह के इंसान की साइकोलॉजी को समझने की कोशिश करो तो आपको ये पता लगेगा कि जो इंसान खुद दर्द में होता है वो ही दूसरे को दर्द देता है। कोई इंसान जो खुद के साथ खुश है, जो ब्लिस में है, मस्ती में है, वो वो कभी भी दूसरों को दर्द नहीं देता। लेकिन इस तरह का इंसान जो अपनी बीवी को मार रहा है, अगर आप उसके चाइल्डहुड को जाकर समझो कि उसके साथ हुआ क्या था, उसका Mindset ऐसा क्यों है कि वो दूसरों को तंग कर रहा है, तो आपको शायद ये पता लगे कि मे बी वो अपने बचपन में अपने पेरेंट्स से बहुत ज़्यादा पिटता था, मे बी उसकी माँ ने कभी भी उसको अप्रिशिएट नहीं करा, मे बी उसका कभी कोई फ्रेंड नहीं बना और उसके अंदर एक एम्प्टीनेस है प्यार को लेके, उसको कभी प्यार नहीं मिला। Because प्यार को हमने यही समझा है कि प्यार करने का मतलब है कि मैं दूसरे इंसान को ऐसा फील करा रहा हूँ कि उसमें और मेरे में कोई डिफरेंस नहीं है। अगर एक पेरेंट अपने बच्चे को ऐसा नहीं फील करा रहा कि उसमें और उसके बच्चे में कोई डिफरेंस नहीं है, तो प्यार की कमी होने की वजह से बच्चा ऐसा फील करेगा कि वो सेपरेट है।
प्यार का मतलब होता है कि हम दोनों जुड़े हुए हैं, हेट का मतलब है कि हम दोनों सेपरेट हैं। तो जब एक बच्चे के दिमाग में ये बैठ गया कि मैं सेपरेट हूँ, मैं सबसे आइसोलेटेड हूँ, मेरे को अबेंडन कर दिया गया है, तो वो दूसरों को भी ऐसे ही ट्रीट करता है कि तू अलग मैं अलग। वो अपनी बीवी को भी ऐसे ही ट्रीट करेगा, वो अपने बच्चों को भी ऐसे ही ट्रीट करेगा। और ऐसे इंसान को चाहे आप जेल में भी डाल दो, कितना मर्जी उसको टॉर्चर कर लो, कितना मर्जी उसे पनिश करने की कोशिश कर लो, लेकिन जब तक उसके अंदर की जो डीप रूटेड अंडरस्टैंडिंग है दुनिया को देखने की कि मेरे को कोई प्यार नहीं करता, जब तक आप इसे चेंज नहीं करते हो, उसको प्यार देकर, उसको अप्रिशिएट करके, तब तक वो दूसरों को तंग करता रहेगा। सिमिलरली अगर एक इंसान का ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई रहता है, उसको कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है, उसको हार्ट की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, उसको डायबिटीज़ भी है, और ऐसा उसके साथ इसलिए हो रहा है बिकॉज सालों से उसकी एक आदत यह है कि वो जब भी अपनी जॉब से घर पर आता है तब वो अपने बच्चों के लिए और अपनी बीवी के लिए तली हुई चीज़ें और मिठाई लेकर आता है, बिकॉज उसके दिमाग में ये चीज़ बैठी हुई है कि अगर मैं इनको इस तरह से ट्रीट करूंगा तो ये सब लोग वापस से मुझे प्यार देंगे। और उसके चाइल्डहुड को स्टडी करने पर यह पता लग सकता है कि क्यों एक्सपेक्ट कर रहा है कि कुछ देने पर उसे कुछ वापस मिलेगा। उसका चाइल्डहुड समझने पे और ये पता लग जाएगा कि यार ये तो बस प्यार के लिए ये सब कर रहा है और प्यार के पीछे ही इसने खुद को भी अनहेल्दी बना लिया और अपनी फैमिली को भी अनहेल्दी बना दिया। सिमिलरली अगर एक इंसान को कैंसर हो गया है, that is also because of love. बात ऑफेंसिव है ये, लेकिन इस चीज़ को समझो, बहुत डीप जाके आपको ये समझ आएगा कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। अगर एक इंसान को कैंसर हुआ है बिकॉज उसके पास पैसे नहीं है, पैसों की उसके पास कमी है, और इस वजह से वो बस पूरे दिन में पंद्रह बीस रुपए का इंस्टेंट नूडल्स वाला पैकेट खा पाता है बस। महीने में वो पाँच सौ छः सौ रुपये खर्च करता है अपने खाने पे, और उसके पास पैसों की कमी इसलिए है बिकॉज उसके पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके ऊपर है। उसको बहुत अर्ली ऑन बोल दिया गया था कि पढ़ाई वढ़ाई छोड़ दे और घर का, घर को संभाल तू। उसके पेरेंट्स खुद काम नहीं कर सकते हैं, वो उस पर रिलाई करते हैं, और उसको कभी टाइम ही नहीं मिला खुद को फाइनेंशियली एजुकेट करने का। उसको कभी टाइम नहीं मिला फाइनेंशियली एजुकेट करने का खुद को, और इस वजह से उसकी इनकम बहुत कम है। इनकम कम होने की वजह से वो अनहेल्दी खाना खा रहा है क्योंकि वो बस उतना ही अफोर्ड कर सकता है, और अनहेल्दी खाना खाते रहने की वजह से उसको कैंसर हो गया या फिर कोई और प्रॉब्लम हो गई। और उस प्रॉब्लम का इवेंचुअल रीज़न हम यही निकाल के बोल सकते हैं बिकॉज उसको प्यार है अपनी फैमिली से, वो अपनी फैमिली की देखभाल करना चाहता है। और सिर्फ यही नहीं कि वो अपनी फैमिली के लिए कुछ सेक्रीफाइस कर रहा है, अगर हम इसके ऑपोजिट भी चले जाएं कि वो अपनी फैमिली को छोड़ के वो ये सोचता है कि मैं खुद को फाइनेंशियली एजुकेट करूं, वो अपने फ्रेंड के साथ रहने लग जाता है, that is also an act of love. Even अगर हम टायरेंट्स या फिर डिक्टेटर्स की बात करें जिन्होंने हज़ारों लाखों लोगों को मारा, उन्होंने भी ऐसा इसलिए किया बिकॉज वो प्यार चाहते थे। लेकिन जब भी हम कोई इनके बारे में डॉक्यूमेंट्री देखते हैं, फिर कुछ पढ़ते हैं इनके बारे में, हमारे दिमाग में पहला ख्याल यही आता है कि यार ये लोग कितने हेटफुल रहे होंगे, इतने सारे लोगों को इन्होंने मारा, इतने सारे लोगों के बीच डिवाइड क्रिएट किया, कितने ज़्यादा हेटफुल होंगे। लेकिन जिस मोमेंट पर आप इस तरह के लोगों की कोई बायोग्राफी पढ़ते हो और आप समझने की कोशिश करते हो कि इनका चाइल्डहुड कैसा था और ये किस तरह से सोचते होंगे, तब आपको समझ आता है कि एक कॉमन पैटर्न निकल कर आ रहा है यार इन सब में। तो इन सब के पेरेंटिंग में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम थी। अगर आप हिटलर को देखो, वो भी एक ममास बॉय था। अगर आप लेनिन को देखो जिसने सोवियत यूनियन की शुरुआत की थी, उसकी भी पेरेंट्स की अपनी प्रॉब्लम थी और हिटलर अपनी माँ की तस्वीर हमेशा साथ में लेकर चलते थे। लेनिन ने भी ये बोला है कि उन्होंने एक रेवोल्यूशन स्टार्ट ही इसलिए किया because वो इन्फ्लुएंस थे अपनी मदर से। मदर इश्यूज थे उन्हें, मॉमी इश्यूज थे, और वो बहुत बार अपने फादर को हेट करते थे। ये कॉमन पैटर्न निकल के आता है इन लोगों में। और इस तरह के लोग जिन्होंने इतने सारे लोगों को मारा, ये भी प्यार ही चाहते थे। जब तक आप शैतान की आंखों में प्यार को नहीं देख लेते तब तक आप ग्रो ही नहीं कर सकते। और जब तक आप ये नहीं समझ लेते कि हर चीज़ ही प्यार से बनी है, इवन नफरत भी, तब तक आप प्यार को नहीं समझ सकते हो। यूजुअली हम ये बोलते तो हैं, हम ग्रेट लोगों की बातों को रिपीट तो करते हैं कि हर चीज़ एक होती है, हर कोई एक होता है। मैंने भी अपने बचपन में ये चीज़ देखी है। हमारी, मेरी जो दादी थी उनकी अलमारी पर एक स्टिकर होता था एक ओंकार के सिंबल का, यानी उसका मतलब होता है God is one. और यही मैंने हर चीज़, हर बंदे से यही बात सुनी है कि हर कोई एक होता है। ये जो डिफरेंसेस हैं हमारे बीच, ये बहुत सुपरफिशियल लेवल पे हैं, डीप इनसाइड हम सब सेम हैं। बट अगर हम सब सेम हैं और हर चीज़ एक है, तो इसका मतलब ये भी तो हुआ कि प्यार और नफ़रत भी एक हैं। प्यार और नफ़रत में कोई डिफरेंस है ही नहीं, हम बस अपने दिमाग में इनको डिवाइड करते हैं। प्यार का मतलब है एक होना, लेकिन नफ़रत का मतलब है गलत तरीकों से एक होने की कोशिश करना। डिज़ायर वहाँ पर भी सेम है, बस रास्ता गलत है। इन एग्जाम्पल्स को डिस्कस करने का पर्पस ये नहीं है कि मैं किसी भी चीज़ को जस्टिफाई कर रहा हूँ कि अगर कोई इंसान कोई बुरा काम कर रहा है तो कोई बात नहीं, वो तो प्यार के लिए कर रहा है, उसको माफ़ कर दो। नहीं, मैं इन चीज़ों को पॉइंट आउट करके इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप ये समझ पाओ कि अगर आप किसी भी एक्शन में, किसी भी बुरे इंसान में प्यार को नहीं देख पा रहे हो, तो उसका मतलब यह है कि आपका Perspective अभी बहुत नैरो है और आपको अपने Perspective को वाइड बनाने की ज़रूरत है ताकि बड़े स्केल पर, ग्रैंड स्केल पर जो पैटर्न चल रहा है आप उसे समझ पाओ। और आप ये भी देख पाओ कि प्यार, सच और भगवान, ये तीनों चीज़ें एक ही हैं। तीनों रास्तों में से आप किसी भी रास्ते पर हो, ये तीनों रास्ते आगे जाकर मिलते ही हैं। चाहे आप मंदिर में बैठे हो, चाहे आप भगवान का नाम ले रहे हो, चाहे आप ये बोल रहे हो कि आज से मैं सच बोलने की कोशिश करूंगा, चाहे आप किताबें पढ़ रहे हो या फिर आप सच्चा प्यार कर रहे हो, आप सेम डेस्टिनेशन पर पहुंचने की कोशिश कर रहे हो। एक बार जब आपके अंदर इस लेवल की अंडरस्टैंडिंग आ जाती है कि हर जगह ही प्यार है और हर कोई ही किसी भी काम के थ्रू प्यार तक पहुंचने की ही कोशिश कर रहा है, तब आप एलिजिबल बनते हो ये चीज़ समझने के कि प्यार होता क्या है। अगर हम एक लाइन में प्यार को डिफाइन करना चाहें तो love is the experience of ego dissolution that happens with the understanding of the self. The moment you lose yourself is the moment you are in love. यानी सिर्फ एक सेल्फ अवेयर इंसान ही जो अपनी ईगो या फिर अपने आई के पार जा पाता है, सिर्फ वो ही प्यार करने के काबिल होता है। अगर आपको ये नहीं पता कि आप कौन हो, तो जिस इंसान को आप अपना लवर, अपना क्रश या फिर अपना पार्टनर बोल रहे हो, आपको ये भी नहीं पता कि वो इंसान कौन है। और ये चीज़ बोलना कि अपनी ईगो के पार जाओ, अपने आई के पार जाओ, ये बहुत वेग और कंफ्यूजिंग होता है। इसको हम प्रैक्टिकली कैसे करें? सी, जिस चीज़ को हम आई या फिर अपनी ईगो बोलते हैं, वो टाइम के साथ साथ बनती है। कोई भी इंस-, कोई भी बच्चा जब पैदा होता है तब शुरू से उसकी ईगो नहीं होती, उसे नहीं पता होता कि वो अपने एनवायरनमेंट से अलग है, उसको लगता है कि वो और आसपास के जितने भी लोग हैं सब सेम है, उसको लगता है कि उसमें और उसकी माँ में कोई डिफरेंस ही नहीं है। लेकिन जैसे जैसे वो एक्सपीरियंसेस लेता है, जैसे जैसे उसकी मेमोरीज बनना शुरू होती हैं, उसको नाम दे दिया जाता है, तब ये सारी चीज़ें साथ मिलकर उसकी Ego बना देती हैं। यानी जिस चीज़ को हम बोलते हैं कि ये मैं हूँ, वो एक्चुअल में बस टाइम है, और टाइम बस हमारे मन में एग्जिस्ट करता है, हमारे मन के बाहर टाइम एग्जिस्ट नहीं करता। हर चीज़ को छोड़ दो और इस चीज़ पर अपनी पूरी अटेंशन पे करो, because ये अंडरस्टैंडिंग आपका पूरा Perspective बदल सकती है। ऑब्जर्व करो कि आपको कैसे पता है कि टाइम बीत रहा है। क्या आपको ये फील होता है कि आपकी बॉडी के थ्रू कुछ पास हो रहा है, कुछ फ्लो आपको फील होता है, या फिर आप अपने मन में कैलकुलेट करते हो फिजिक्स का फॉर्मूला यूज करके कि time equals distance divided by speed? आप ये नहीं करते हो। बट जब भी आप बोलते हो कि मेरे को ऐसा लग रहा है कि मेरी कहीं जाने की देरी हो रही है, मैं कहीं के लिए लेट हो रहा हूँ, या फिर आपको ऐसा लगता है कि समय बीत रहा है, वो बस एक ख्याल ही तो होता है। या फिर जब आप घड़ी की तरफ देखते हो तब घड़ी भी टाइम को मेजर नहीं कर रही होती, वो मेजर कर रही होती है मूवमेंट्स को। यानी टाइम को हमारे ख्याल जिंदा रखते हैं और हमारे मन से बाहर ना तो पास्ट होता है और ना ही फ्यूचर। Because जैसे ही मैं कोई एक्सपीरियंस लेता हूँ तब अगले ही मोमेंट वो पास्ट बन जाता है, और पास्ट के बेसिस पर मैं प्रेडिक्ट करता हूँ कि फ्यूचर कैसा होगा। पास्ट और फ्यूचर एग्जिस्ट भी नहीं करते हैं। एग्जिस्ट जो चीज़ करती है वो होता है बस प्रेजेंट। हर मोमेंट बस प्रेजेंट है और हर मोमेंट तभी टाइमलेस है। लेकिन इस चीज़ को देखने के लिए आपको अपने थॉट्स को थोड़ा ढीला छोड़ना पड़ता है, आपको वाइज बनना पड़ता है, आपको समझना पड़ता है कि जो भी थॉट होता है वो हमेशा ही इन्फ्लुएंस रहता है पास्ट से। तो जितना आप अपने बस थॉट्स में ही इन्वॉल्व रहोगे और अपने थॉट्स को सोचोगे कि यही सच है, आप खुद भी इन्फ्लुएंस हो बस अपने पास्ट से। और पूरा जो स्पिरिचुअलिटी का प्रोसेस है वो आपको बोल रहा है कि अपने पास्ट से मुक्त हो। क्या तुम उन्हीं लोगों की तरह एक्ट करे जा रहे हो जिन्होंने तुम्हारे को टीच किया है, जिन्होंने तुम्हारे को बताया कि दुनिया ऐसी होती है? क्या तुम अपने ट्रॉमा को रिपीट करे जा रहे हो? अपने पास से दूर हो, अपनी खुद इंडिविजुअलिटी बनाओ और फिर देखो कि तुम्हारी इंडिविजुअलिटी कैसे एक बड़ी पिक्चर का पार्ट है। टीचिंग्स को यूज करो, इसका मतलब ये नहीं है कि आपने टीचिंग्स को रिजेक्ट करना है, लेकिन खुद का दिमाग भी तो चलाओ। दिमाग चलाने का मतलब ये नहीं होता कि बस थॉट्स को इधर से उधर नचाना। दिमाग चलाने का मतलब ये होता है कि थॉट्स को ढीला छोड़ के दूर से देखना कि ये आया कहाँ से, ये है क्या, इसका मतलब क्या है। और जब आप इस स्टेट में किसी और इंसान के साथ relationship में आते हो जो खुद इस स्टेट को एक्सपीरियंस कर रहा है, तब आप दोनों का relationship टाइमलेस बन जाता है। और आप दोनों को ऐसा फील नहीं होता कि आप नए लवर्स हो, आप दोनों को ऐसा फील होता है कि आप तो हमेशा से ही एक दूसरे को जानते थे, आप तो हमेशा से ही एक थे, बस आप इस चीज को भूल गए थे। ये होता है हाईएस्ट फॉर्म ऑफ लव। एक बार जब आप किसी relationship में मैं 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 करना बंद कर देते हो और दो लोग साथ में जुड़ जाते हैं किसी बड़े गोल को अचीव करने के लिए, तब उस relationship में आपकी लिमिटेड डिजायर्स और आपकी लिमिटेड थिंकिंग पावर काम नहीं कर रही होती है। इस तरह के relationship में एक ऐसी इंटेलिजेंस आ जाती है जिसको बोला जाता है Consciousness. और जो हम बोल रहे होते हैं कि Consciousness के लेवल्स होते हैं, उसका मतलब क्या होता है? उसका मतलब यही होता है कि आपने खुद की Ego को कितना डिसॉल्व किया, आप अपनी Ego के कितना दूर हो। जितना आप अपनी Ego के दूर हो उतना ही आप जो यूनिवर्स की इंटेलिजेंस है, जो क्रिएशन की इंटेलिजेंस है, उसको एक्सेस कर सकते हो और उसको अपने रिलेशनशिप्स में उतार सकते हो।
तब आपको ये पूछना नहीं पड़ता कि क्या सही है क्या गलत। जितना आप कॉन्शियस हो उतना क्लियर है आपके लिए, सामने ही आपके लिए पड़ा होता है कि ये सही चीज़ है, ये कर, इस चीज़ की ज़रूरत है। लेकिन अगर आप बस खुद के साथ ही कंसर्न रहते हो तो आप अपने ख्यालों को कंसल्ट करोगे और आपके ख्याल हमेशा बोलेंगे कि देख पास्ट में तेरे साथ ये हुआ था तो फ्यूचर में भी शायद कुछ इसी तरीके का हो। अगर पास्ट में किसी ने तेरे पर चीट किया था तो इस बात के चांसेस बहुत हाई हैं कि ये जो दूसरे इंसान को तू लाइक करता है या फिर करती है, ये भी तेरे को चीट कर सकता है। तो इसको भी थोड़ा ध्यान से, हाँ, इसको टाइट रख बहुत तू इसके साथ, जल्दी एकदम जल्दबाजी नहीं करनी है। बट अगर दूसरा इंसान सपोज वो मैनिपुलेटिव है और उसको आपने कन्वे कर दिया किसी ना किसी तरीके से कि ये मेरे फियर्स हैं, या फिर उसने ये सेंस कर लिया कि आपके ये फियर्स हैं, तो वो सोचेगा कि मेरे को इसको यूज़ तो करना ही है, तो वो डायरेक्ट आपकी तरफ अप्रोच करने के बजाय वो एक दूसरे रास्ते से घूम के आपकी तरफ आ जाएगा और वो किसी और तरीके से आपको यूज़ करने की कोशिश करेगा। बिकॉज आप सच को नहीं देख रहे थे, आप ये नहीं देख रहे थे कि वो इंसान एक्चुअल में कौन है, आप उसकी एक फैंटेसी, एक आइडिया बनाकर बैठे थे कि मैं भी ये भी ऐसा है, और आपने एक्चुअल में उसके रेड फ्लैग्स को नोटिस ही नहीं करा कि वो करने की क्या कोशिश कर रहा है। और सोचो अगर एक इंसान आपको ऐसा मिल भी गया है जो पोटेंशियली बहुत ज़्यादा लॉयल हो सकता था, वो आपके साथ लंबे समय तक रहकर कुछ बड़ा बिल्ड भी कर सकता था, लेकिन जस्ट बिकॉज आपकी रियलिटी प्रदूषित थी आपके टाइम से, आपके पास से, तो आप उसको एज इट इज देख ही नहीं पाए कि ये कितना सही बंदा है या फिर कितनी सही बंदी है। कोई भी लोअर इमोशन जो हमें रियलिटी से दूर ले जाता है वो हमेशा टाइम के साथ ही बनता है। और तभी हेट प्यार की तरह टाइमलेस नहीं होता, हेट टाइम में एग्जिस्ट करती है। अगर आप किसी हेटफुल इंसान को देखो तो उसने अपने दिमाग में ओवर टाइम किसी दूसरे इंसान की इमेज बिल्ड करी होती है। हेट का मतलब यही होता है कि अगर मैं आपको हेट करता हूं तो उसका ओरिजिन क्या है। मैंने पहले देखा कि आप इस तरीके से बोलते हो, आपकी इस तरह की सोच है, आपके ये ओपिनियंस हैं मेरे बारे में या फिर किसी और चीज़ के बारे में, और फिर मैं उन ओपिनियंस को रिलेट करने की कोशिश करता हूँ अपनी ईगो के साथ, अपने आई के साथ, और अगर उन दोनों में कोई रिलेशन नहीं बैठ रहा तो मैं बोलता हूँ आई हेट यू. हेट को पैदा करने के लिए ख्याल चाहिए होता है, लेकिन प्यार को पैदा करने के लिए ख्याल नहीं चाहिए होता, बिकॉज प्यार को पैदा करने की जरूरत ही नहीं है। प्यार डिफॉल्ट स्टेट है यूनिवर्स की, बिकॉज यूनिवर्स की डिफॉल्ट स्टेट है नॉन डिवीजन की, हर चीज़ के साथ जुड़े रहने की। साथ ना होने का जो हमारी परसेप्शन होती है वो बस हमारे दिमाग में एग्जिस्ट करती है। लेकिन इस अंडरस्टैंडिंग के बाद भी आपके दिमाग में ये चीज़ आ सकती है कि ओके, ये, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं सेंस बना रही है और मैं खुद को इस तरह का बनाने की कोशिश भी करूंगा। लेकिन आज के कल्चर में जहां पर लोग हुकअप्स करते हैं, बस कैजुअली दूसरों को डेट करते हैं और किसी भी चीज़ को सीरियसली नहीं लेते, आज के समय पर हम कैसे एक इस तरह की मेंटेलिटी वाले पार्टनर को ढूंढ सकते हैं? So now let's talk about some practical steps. Step number one, mindset. सबसे पहले अपने इस लिमिटिंग Mindset को चेंज करो कि दुनिया में सच्चा प्यार एग्जिस्ट ही नहीं करता, या फिर अच्छे लड़कों या फिर अच्छी लड़कियों को ढूंढना इंपॉसिबल है। ये लिमिटिंग बिलीफ्स हैं, और अगर आप पास्ट के बेसिस पर अपने फ्यूचर को प्रिडिक्ट कर रहे हो तो वो भी बहुत बड़ी नादानी होती है। सोचो अगर एक बच्चा इलेक्ट्रिक सॉकेट में अपनी उंगली डाले, उसको झटका लगे और वो ये कंक्लूड करे कि बिजली बुरी होती है, तो ये बेवकूफ़ी और ये बचपना होगा। लेकिन ज़्यादातर लोग रिलेशनशिप्स और प्यार को इसी तरह से ट्रीट करते हैं कि ये सब तो बकवास चीज़ें होती हैं, तुम बस किसी और चीज़ पर ध्यान दो, तुम काम पर ध्यान दो अपने। बट अभी तक शायद आपको रियलाइज हो गया हो कि प्यार की अहमियत क्या होती है और असली प्यार होता क्या है। और सोचो आपका सैंपल साइज कितना छोटा, आप कितने ही लोगों से इंटरेक्ट करके बैठे और क्यों आपने कंक्लूड कर दिया कि सारे ही ऐसे होते हैं। अगर मैं आपको एक स्टडी पेश करूं जहां पर बस एक बंदे के ऊपर रिसर्च हुई और मैं बोलूं कि जो भी कंक्लूजन आया है आप इसको अपनी लाइफ में अप्लाई करो और आपकी लाइफ बेटर हो जाएगी, तो आप पहली चीज़ यही बोलोगे कि एक बंदे के ऊपर स्टडी होने से कैसे पता लग सकता है कि सच क्या है। कहीं हज़ारों लोगों के ऊपर, कहीं सौ लोगों के ऊपर तो हो रिसर्च, तब कंक्लूजन पता लगेगा। तो इसी तरीके से पहले लोगों से इंटरेक्ट तो करो, हज़ार लोगों को डेट करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बाहर निकलो और नए लोगों से मिलो और बस ये कंक्लूड मत कर दो कि सब ऐसे ही होते हैं, बिकॉज सब ऐसे नहीं होते। और अगर अगर आप अपना स्टैंडर्ड गिराओ ना, जो आपको एक्चुअल में चाहिए, अगर आप उसी को ढूंढते रहो तो इवेंचुअली ज़्यादा मेहनत करने पर, ज़्यादा टाइम लगने पर वो आपको मिल जाएगा। Step number two, let go of all your fantasies. Because जब भी हम ये बात करते हैं कि अपने स्टैंडर्ड्स को बढ़ाओ, अपने जो भी आपको क्वालिटीज़ चाहिए एक पार्टनर में, उसको कभी भी कम मत करो, कभी भी सेटल मत करो किसी और के लिए। तो इसमें प्रॉब्लम ये आती है कि जस्ट बिकॉज आपकी डिमांड ज़्यादा होती है तो आपको खुद को भी डेवलप करना पड़ता है, खुद पर भी काम करना पड़ता है और ये चीज़ मुश्किल होती है और इसमें टाइम लगता है। तो मीन वाइल हम क्या करते हैं, हम किसी ऐसे इंसान को पकड़ लेते हैं जिसमें वो सारी क्वालिटीज़ नहीं होती जो हमें चाहिए और हम उसकी एक फैंटेसी बना देते हैं। हम उसको ऊपर उठा के बोलते हैं कि ये वही इंसान है जो मेरे को चाहिए था और हम उसके रेड फ्लैग्स को इग्नोर कर देते हैं। लेकिन सोचो इस तरह का relationship क्या सस्टेनेबल हो सकता है? अगर किसी भी इंसान को आप बोल रहे हो कि ये रियलिटी से ज़्यादा अच्छा है, अगर आपकी फैंटेसी ये बोल रही है कि ये बहुत अच्छा है, ये परफेक्ट है, ये फ्लॉलेस है, तब आप इवेंचुअली ये बोलोगे कि यार मैं बेवकूफ़ हूँ जो मैंने इसके रेड फ्लैग्स को देखते हुए भी इग्नोर किया। लेकिन अगर आप एक इंसान को एक्चुअल से नीचे ले जाते हो, अगर आप बोलते हो कि ये एक्चुअल से ज़्यादा बुरा है, तब भी आप बाद में बोलते हो कि यार मैंने सच को क्यों नहीं देखा, और अगर मैं इस सच को नहीं देख पाया कि ये एक्चुअल में उतना बुरा नहीं है जितना मेरे को बुरा लग रहा था, तो मैंने और किस सच को मिस कर दिया है। इसलिए लोगों को बस अपनी इमेजिनेशन में मत रखो, लोगों को वहीं पर रहने दो जहां पर वो बिलोंग करते हैं, आपके बाहर, और उनको वैसे ही देखो जैसे वो असलियत में हैं, बजाय अपने थॉट्स में उन्हें इन्वॉल्व करने के। Step number three, don't forget the sexual dynamics. Because जिस तरह की चीज़ों की हम बात कर रहे हैं कि प्यार सबसे ऊपर होता है और डीप इनसाइड हम सब सेम हैं, इस अंडरस्टैंडिंग के साथ एक हेल्दी relationship में दो और चीज़ें होती हैं, यानी फिजिकल सेटिस्फैक्शन और साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन। और आपको इन तीनों चीज़ों को बैलेंस करना आना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि एक relationship में इन तीनों चीज़ों का रोल क्या है। आप इमेजिन कर सकते हो एक हेल्दी relationship को एक सर्कल की तरह, जिसका सेंटर होता है स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग, और फिर उसके आसपास आ सकती हैं फिजिकल नीड्स या फिर साइकोलॉजिकल नीड्स या दोनों लोगों के इंटरेस्ट। लेकिन अगर किसी relationship का सेंटर फिजिकल और साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन है, तो ऐसे relationship का फेल होना तो गारंटी है ही, लेकिन इसके साथ साथ जो आप सोच रहे हो कि मेरे को बहुत ज़्यादा प्लेजर मिलेगा, बहुत ज़्यादा मजा आएगा, मेमोरीज बनेंगी, वो प्लेजर भी थोड़े टाइम बाद पेन में बदल जाता है, बिकॉज आप असली चीज़ का पीछा नहीं कर रहे हो, आप नकली चीज़ों को सोच रहे हो कि ये मेरे को खुशी देंगी।
ये मेरे को प्यार की तरफ ले जाएंगी, ये मेरे को सच की तरफ ले जाएंगी, लेकिन इवेंचुअली वो आपको अंधेरे में फेंक कर चली जाएंगी। इसलिए एक अच्छे relationship की फाउंडेशन होनी चाहिए स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग, और उसके बाद हम ये समझ सकते हैं कि एक मर्द को मैस्कुलिन होना चाहिए, एक फीमेल को फेमिनिन होना चाहिए, और एक relationship जहां पर एक मेल का अपना रोल उसे पता है और फीमेल को अपना रोल उसे पता है, और वहां पर स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग भी है। इससे ज़्यादा पावरफुल relationship और कोई नहीं होता। Step number 4, help the other person expand. दुनिया में अनलिमिटेड प्यार है, लेकिन आप उसे एक्सपीरियंस ही नहीं कर सकते बिकॉज आप खुद लिमिटेड हो। तो अपनी लिमिटेशन को ओवरकम करने का एक सॉल्यूशन ये हो सकता है कि आप पूरी रियलिटी को काट पीट कर उस, और उसका एक कैरिकेचर बनाकर अपने दिमाग में फिट कर लो और बोलो कि हाँ मेरे को पता है कि भगवान क्या होता है, मेरे को पता है सच क्या होता है, मेरे को पता है प्यार क्या होता है, मेरे को मत सिखा। या तो आप ये कर सकते हो कि आपने एक पॉकेट फ्रेंडली वर्जन बना लिया है एक्चुअल Truth का। आपने Truth को कभी एक्सपीरियंस नहीं किया, आपने बस उसका एक छोटा वर्जन बना लिया अपने अंदर कि हाँ ये चीज़ उस चीज़ को सिंबलाइज करती है, बट एक सिंबल कभी भी रियल थिंग तो नहीं हो सकता। तो अपनी लिमिटेशन को ओवरकम करने का ये तरीका गलत होता है बिकॉज आप इसके बाद भी लिमिटेड ही हो। एक बेटर तरीका ये होगा कि आप रियलिटी को छोटा बनाने के बजाय आप खुद को बड़ा बनाओ, आप खुद को एक्सपैंड करो और खुद को प्यार के लेवल पर लेकर जाओ। और यही सेम चीज़ आपको अपने रिलेशनशिप्स में करनी है। आपको दूसरे लोगों की मदद करनी है उनको वहां पर पहुंचाने में जहां से वो आए हैं, उनकी इन्फिनिट थॉटलेस और ईगोलेस फॉर्म तक उन्हें वापस पहुंचाओ, उनको मदद करो उनकी मैक्सिमम पोटेंशियल तक पहुंचने में। और जो कोई भी चीज़ एक इंसान को उसकी मैक्सिमम पोटेंशियल तक पहुंचने में, सच तक पहुंचने में, ईगोलेस थॉटलेस स्टेट तक पहुंचने में रोकती है, कोई भी चीज़ जो होती है वो कभी भी प्यार नहीं हो सकती है। प्यार वही चीज़ है जो दूसरे इंसान को एक्सपैंड होने में मदद कर रही है। Step number 5, become love. Love is not when I say I love you, because in reality there is no I and there is no you. असली प्यार वो होता है जहां पर दो लोग एक दूसरे को इस तरह से ट्रीट करते हैं जैसे वो एक ही हों, और उनके जो भी डिसएग्रीमेंट्स होते हैं वो ईजिली उससे बाहर आ पाते हैं बिकॉज म्यूचुअली वो एक बहुत बड़े गोल की तरफ काम कर रहे होते हैं। और उस बड़े गोल के आगे ये छोटे मोटे डिसएग्रीमेंट्स, लाइक्स डिसलाइक्स के क्लैश, ये मैटर ही नहीं करते, बहुत ईजी होते हैं उनके आगे सॉल्व करना। लेकिन सोचो कई रिलेशनशिप्स ऐसे होते हैं जिनका सेंटर कोई बड़ा पर्पस नहीं होता, उनका सेंटर बस यही छोटी मोटी बकवास बातें होती है कि तेरे को क्या पसंद है, मेरे को क्या पसंद है, तेरे को क्या चीज़ प्लेजर देती है, मेरे को क्या चीज़ प्लेजर देती है। बट ये प्यार नहीं होता, ये सेल्फिशनेस है, ये अट्रैक्शन है, ये हार्मोन बेस्ड चीज़ है। असली प्यार जो होता है वो हाईएस्ट स्टेज होता है डेवलपमेंट का। सबसे नीचे होती है हेट, उसके बाद आप ये फील कर सकते हो कि दूसरे लोग आपको प्यार करते हैं, उसके बाद आप दूसरों को प्यार दे सकते हो, और सबसे ऊपर यही होता है कि आप खुद प्यार बन गए हो। मैं आपको बता नहीं सकता कि मेरी लाइफ में मैंने कितने सारे स्पिरिचुअली इवॉल्व लोगों को अट्रैक्ट करा है, और जो लोग मेरे साथ ऑलरेडी थे शुरू से उनकी भी स्पिरिचुअल ग्रोथ हुई है, ओनली बिकॉज मैं दुनिया से बस लेते रहने के बजाय और डिमांड करने के बजाय मैंने दुनिया में प्यार देना शुरू किया है, और मैं पूरे टाइम इसी बड़े गोल की तरफ काम कर रहा हूं। और आप ये क्वेश्चन पूछ रहे हो कि इस तरीके का दूसरा इंसान मैं कैसे ढूंढूं? यही सेम चीज़ वो लोग क्वेश्चन पूछ रहे होते हैं कि how to find a high value man, how to find a high value woman. अरे पहले आप खुद तो हाई वैल्यू बनो। अगर आप दूसरे इंसान को ढूंढना चाहते हो जो खुद स्पिरिचुअली इवॉल्व है, जिसको ये सारी बातें समझ आती हैं, तो पहले आप खुद ये सारी बातें समझ लो, पहले खुद अप्लाई करना शुरू करो इन चीज़ों को, पहले इस तरह से जीना शुरू करो। Because पूरे क्राउड के बीच जब आप इस तरह से बोल रहे होगे और कोई दूसरा इंसान दूर से सुन रहा होगा, जब आप अपने मैसेज को शेयर कर रहे होगे, चाहे आप सोशल मीडिया पर हो, चाहे आप बस किसी सोशल गैदरिंग में हो, किसी पार्टी में हो, और आप अपने व्यूज़ खुलकर एक्सप्रेस कर रहे हो, तो कोई भी इंसान जो आपके आसपास भी होगा, आपकी वेवलेंथ के आसपास भी होगा, वो आइडेंटिफाई कर पाएगा कि यार ये तो मेरी तरह ही बातें करता है, इसकी सोच मेरे से मिलती है, तो हम लिंक करते हैं, हम साथ में मिलते हैं और कुछ बड़ा क्रिएट करते हैं। इस तरीके से आप स्पिरिचुअली इवॉल्व रिलेशनशिप्स बनाते हो। और प्यार कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको आपने बस एक ही इंसान को देना है, इतना लिमिटेड प्यार नहीं होना चाहिए आपके अंदर। इसके बजाय खुद को इतना एक्सपैंड कर लो कि आपके अंदर प्यार की कमी ही नहीं है। और ये चीज़ ऐसी नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा मेडिटेट करना है, आपको एक मंक बन जाना है, आपको कुछ दूसरा ही इंसान बन जाना है, नहीं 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 नहीं, बस ये स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग आपके अंदर बैठ जाए कि मैं अपने थॉट्स नहीं हूँ, मैं अपनी बॉडी नहीं हूँ, बस इतना ही काफ़ी है। यही चीज़ आपकी Ego या फिर आपके थॉट्स और आपके जो आपकी अवेयरनेस है, इन दोनों चीज़ों के बीच एक दूरी बना देगा और आप दूर से देख पाओगे अपने थॉट्स को, अपनी Ego को, और तब इस डिस्टेंस के बीच आप फील कर पाओगे कि ओ, ये होता है प्यार।